अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं लाई हूँ achari mirch की रेसिपी मेरे स्टाइल में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। तो चलिए देखते हैं achari mirch बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये बड़ी साइज़ की मिर्ची लिया है और इसे मैंने अच्छे से धो के और सूखे कपड़े से मैंने पोंछ लिया है। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है और इसमें इस तरीके से हम चीरा लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से चीरा लगा लीजिए क्योंकि हमें इसमें मसाले को भरना है। तो इस तरीके से हम चीरा लगा लेंगे। आप चाहे तो इसके अंदर की बीज निकाल सकते हो, लेकिन मैंने नहीं निकाला है क्योंकि ये फीकी मिर्चें हैं, तीखी बिल्कुल भी नहीं है। और आप चाहे तो इसके दो टुकड़े भी कर सकते हो, मैंने इसे साबुत ही रखा है। आप चाहे तो दूसरी मिर्चें भी इस्तेमाल कर सकते हो, आपकी चॉइस के ऊपर है। इस तरीके से मैं सारी मिर्चों में चीरा लगा लूँगी। अब चलिए यहाँ पर एक मसाला रेडी करते हैं। एक टेबल स्पून मैंने ले लिया है सौंफ, एक टेबल स्पून कलौंजी, दो टेबल स्पून हम लेंगे साबुत धनिया, एक टेबल स्पून ज़ीरा और हाफ टेबल स्पून राई। इन सारे मसालों को हमें मिक्स कर लेना है और इसे हल्का हल्का सा रोस्ट करना है। तो मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई चढ़ा दिया है गर्म होने। इसमें डाल देंगे धनिया, राई, सौंफ, ज़ीरा और कलौंजी। इन सारी चीज़ों को डाल के हमें इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे अच्छी तरीके से रोस्ट करना है। बिल्कुल भी इसे हमें जलाना नहीं है। मीडियम टू लो फ्लेम पे ही रख के इसे रोस्ट कीजिए और इसको लगातार आप चलाते रहिए, हाथ बिल्कुल भी मत रोकिएगा। इसका कलर हमें बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखिए। देखिए इस तरीके से इसे हमें लगातार भूनना है। बहुत अच्छी तरीके से जब ये भुन जाएगा तब इसकी खुशबू आपके सारे घर में फैल जाएगी। आपको पता चल चुका होगा कि आपका मसाला अच्छी तरीके से भुन चुका है। आप लोग इसकी आवाज़ सुन सकते हो। अब मैं गैस का फ्लेम कर दूंगी बंद और इसे एक अलग बर्तन में निकाल के ठंडा कर लूँगी। फिर इसके बाद इसे हम डाल देंगे एक मिक्सी की जार में और इसको हम दरदरा सा पीस लेंगे। दरदरा सा इसका एक पाउडर रेडी कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसका पाउडर रेडी कर दिया है। एकदम बारीक नहीं हमें पीसना है। अब इसमें हम कुछ और मसाले मिलाते हैं। मैंने यहाँ पर नमक मिला दिया है, रेगुलर नमक और काला नमक। इन सारे इंग्रेडिएंट को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो। चलिए अभी इस मसाले को हमें भरना है मिर्चों के अंदर। तो इस तरीके से मिर्ची को पकड़ लीजिए और चम्मच की मदद से या आप हाथों की मदद से भी आपको जिस तरीके से आसान लगे उस तरीके से आप इसमें मसालों को अच्छी तरीके से दबा दबा के भर लीजिए। जितना मसाला अंदर जा सकता है उतना मसाला आप डाल दीजिए इसके अंदर। देखिए इस तरीके से मैं चम्मच से ही भर रही हूँ।
उंगली की मदद से अच्छी तरीके से दबा के इसके अंदर मसाला भर लीजिए। देखिए इस तरीके से मैंने मसाला भर लिया है। एक मिर्ची मैं आपको और बता देती हूँ। इस तरीके से इसे खोल लीजिए और मसाले को अच्छी तरीके से अंदर भर लीजिए। बस अब इसे अच्छे से प्रेस कर दीजिए मसालों को अंदर और मिर्ची को हल्के हल्के से दबा दीजिए इस तरीके से। और इसी तरीके से हम सारी मिर्ची को रेडी कर लेंगे। सारी मिर्ची में इस तरीके से हम मसाले को लगा के रख देंगे एक तरफ। देखिए मैंने सारी मिर्ची में मसाले लगा दिए हैं। अब चलते हैं, यहाँ पर मैंने कढ़ाई को चढ़ा दिया है गरम होने और इसमें मैंने ले लिया है आधा कप ऑयल। ऑयल को हम गरम होने देंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पे ही हमें इसे पकने देना है। जब हल्का हल्का ऑयल गर्म हो जाए तब इसमें हम इस तरीके से एक एक मिर्ची को रखते जाएंगे। आप लोग इसे ज़रूर बनाइएगा। जब आपके समझ में कुछ ना आए कि घर में हमें क्या बनाना है, खाना कोई सब्ज़ी नहीं है, तो आप इसे बना लीजिए। एक के बजाय चार रोटी आप लोग खा लोगे, इतने मज़े की ये बनती है, सब्ज़ी की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। आप इसे रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हो। बहुत ही मज़े का, बहुत ही टेस्टी बनता है ये। तो देखिए मैंने सारी मिर्चें इसमें डाल दिया है और इसे इस तरीके से हल्के हल्के हमें चलाते हुए चारों तरफ से इसे हमें कलर चेंज होने तक पकने देना है। मिर्ची को अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है। इसे पकने में बिल्कुल भी टाइम भी नहीं लगता है, बहुत झटपट बहुत बढ़िया तरीके से ये रेडी हो जाती है। देखिए इस तरीके से इसे चलाते हुए आप फ्राई कर लीजिए। इसी तरह मैं सारी मिर्चियों को फ्राई कर लूँगी। अगर आपको चलाने में मुश्किल हो तो आप इसके दो टुकड़े भी कर सकते हो। आप लोग देख सकते हो मिर्ची का कलर कितना अच्छा चेंज हुआ है, बहुत बढ़िया कलर आया है इसमें। अब इसके अंदर हम डाल देंगे हमारा जो बचा हुआ मसाला था, जो हमने मिर्ची में भरा था, उसका थोड़ा बहुत जो मसाला बच गया था वो भी इसी के अंदर हम ऐड कर देंगे। बस अब ये मसाला डालने के बाद हमें बिल्कुल भी इसे पकाना नहीं है। बस एक मिनट इस तरीके से आप इसे चला लीजिए ताकि सारा मसाला अच्छी तरीके से मिर्चों में लग जाए। इसके बाद गैस का फ्लेम कर दीजिए बंद और इसे एक से दो मिनट इसी तरह रहने दीजिए। देखिए मैंने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। सारा मसाला मिर्चों में अच्छे से मिक्स हो चुका है। देख सकते हो आप लोग, मिर्ची बहुत बढ़िया रेडी हुई है। अब इसे हम एक मिनट ठंडा कर लेंगे।
चलिए देखिए, एक मिनट हो चुका है, हमारी मिर्चें थोड़ी सी ठंडी हो चुकी है। अब इसमें हम डालेंगे लास्ट इंग्रेडिएंट, वो है नींबू। जी हाँ, नींबू का रस डाल दीजिए, इससे बहुत ही मज़ेदार सा हमारा मिर्ची रेडी हो जाएगी। मैंने इसमें दो नींबू का रस डाला है, आपके ऊपर है आपको कितनी डालनी है, आप अपने हिसाब से इसमें नींबू का रस ऐड कर सकते हो। मैंने पूरे दो नींबू इसमें ऐड किए हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और देखिए हमारी मिर्चें रेडी हो चुकी है। ये achari mirch आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे यकीन है आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। और मुझे कमेंट में बताइए आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कीजिए और मुझे बताइए अगली रेसिपी आप लोगों को कौन सी देखनी है। इंशाल्लाह मैं पूरी कोशिश करूँगी आप लोगों की फरमाइश पूरी करने की। प्लीज़ मुझे आगे बढ़ने में मेरी मदद कीजिए, मुझे आगे बढ़ाइए, मुझे आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। मुझे इसी तरह सपोर्ट करते रहिए। इसी तरह मैं आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी और आसान सी रेसिपी लाते रहूँगी। आप लोग मुझे बताइए आप लोगों को और आगे क्या रेसिपी देखनी है, मैं इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूँगी। चलिए चलती हूँ, दुआओं में याद रखना। इंशाल्लाह फिर हाज़िर होगी एक अच्छी सी रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।